सो हेलो एवरीवन, मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपके आरजे कॉलेज में एडमिशन कैसे करते हैं। सो गूगल में आप आरजे कॉलेज क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे फॉर्म फिलअप का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो डाउन स्क्रॉल करेंगे तो मैं आपको विंडोज़ बटन में डेस्कटॉप साइड में करके बताता हूँ। तो वहाँ पे क्लिक कीजिएगा, फिर ये पूरा डाउन स्क्रॉल करिएगा तो नीचे ये आई here by करने के बाद आप पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करने के कर लीजिएगा, तब जाके यहाँ पे आप आके लॉगिन करिएगा, तब जाके आपको एडमिशन फॉर्म फिलअप में आपका एड्रेस वो सब कर पाएंगे। तो मैं यहाँ अपना नाम फिर पासवर्ड यहाँ पे डाल रहा हूँ। फिर यहाँ पे एक कोड टाइप करना पड़ेगा, सबके लिए अलग-अलग होगा। तो करने के बाद मैं आपको बताता हूँ, रुकिए मैं कर लेता हूँ पहले। फिर यहाँ पे यहाँ पे आ जाएगा कि आप कौन सा स्ट्रीम चूज़ करेंगे और आपका नाम भी टाइप करना होगा। तो मैं अपना नाम और यहाँ पे स्ट्रीम चूज़ कर लेता हूँ, यह मेरा नाम और ये मैं अपना स्ट्रीम चूज़ कर रहा हूँ। आप साइंस आर्ट्स जो भी स्ट्रीम है आप चूज़ कर लीजिएगा। फिर नीचे आपको देखेगा कि आपका नाम आ गया होगा, नाम के साइड में देखेंगे आपको कोड मिलेगा, एप्लीकेशन कोड, वहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तब आपको बाकी सब इंफॉर्मेशन टाइप करना पड़ेगा। ये देखिए खुल के आ चुका होगा। यहाँ पे आपको पूरा फिर से अपना नाम और बहुत सारा कुछ देना पड़ेगा, तो मैं एक एक करके बताता हूँ। यहाँ पे मैं अपना डेट ऑफ बर्थ दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से दीजिएगा। ये आपका इंडियन नेशनलिटी, फिर रीजन आप हिंदू मुस्लिम जो भी है हिंदुइज्म, फिर आपका general S T O B C जो भी है आप देख के वहाँ पे क्लिक कीजिएगा। फिर अपना ब्लड ग्रुप, मेरा बी प्लस है तो मैं बी प्लस दिया। तो फिर आपका मंथ पूरा ईयरली आपका फैमिली इनकम, फिर आपका स्पेशलाइज, ये मतलब आप किसी तरह से बीमार है या उल्टा है क्या, इसलिए आप नो दीजिएगा। फिर यहाँ पे जेंडर, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर दीजिएगा, खुद का दीजिएगा जो वर्किंग वर्क मतलब ऑन है आपका मोबाइल नंबर। फिर अपना मम्मी का नाम दीजिएगा, फिर मम्मी का क्वालिफिकेशन दीजिएगा, फिर मम्मी का मोबाइल नंबर दीजिएगा, फिर अपना पापा का नाम दीजिएगा, फिर पापा कितना क्वालिफिकेशन, पापा का क्वालिफिकेशन दीजिएगा यहाँ पे। मैं एक एक स्टेप बता देता हूँ जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। सो देखिए आपका पापा का नंबर भी देना पड़ेगा। फिर आपका लोकल गार्जियन या फिर जो आपका पापा के साथ नहीं आ सका है या फिर कुछ प्रॉब्लम हो उसके लिए कोई लोकल गार्जियन उसका नाम और नंबर चाहिए होगा यहाँ पे। सो आप उसके हिसाब से आप अपना लोकल गार्जियन का नाम और नंबर यहाँ पे टाइप कीजिएगा। सो यहाँ पे नाम और नंबर दीजिएगा। फिर उन लोकल गार्जियन कहाँ पे रहते हैं उसका एड्रेस भी चाहिए होगा। तो नीचे देखिएगा लोकल गार्जियन एड्रेस है, वो भी आपको टाइप करना पड़ेगा। फिर आपको अपना बैंक डिटेल्स टाइप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स में टाइप करना हो। फिर अकाउंट किसके नाम पे उस टाइप करना पड़ेगा। फिर आपका बैंक कहाँ पे है, ब्रांच कहाँ पे है, फिर अपना आईएफएससी नंबर वो भी टाइप करना पड़ेगा। फिर आप किसी खेल या कूद में अच्छे हैं तो उसका, या फिर स्पोर्ट्स में अच्छे हैं तो उसमें इसका सर्टिफिकेट है तो उसको दे सकते हैं। यहाँ पे सर्टिफिकेट देने का ऑप्शन नहीं है, सो मैं अपडेट करके नेक्स्ट ऑप्शन में जा रहा हूँ। तो यहाँ पे नेक्स्ट सबमिट करने के बाद नेक्स्ट क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आप कहाँ विलेज में रहते हैं, सिटी में रहते हैं, यहाँ पे कहाँ पे रहते हैं वो टाइप करना पड़ेगा। फिर लोकेलिटी कहाँ पे, कौन सा जगह में रहते हैं, जगह का नाम क्या है। फिर आपका पुलिस स्टेशन कहाँ पे है उस लोकेलिटी में। फिर आपका पोस्ट ऑफिस कहाँ पे है। फिर आपका डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है ये भी टाइप करना पड़ेगा। फिर आपका यूनाइट यूनिटी यूनियन टेरिटरी कहाँ पे है सब टाइप करना पड़ेगा। फिर पिन आपको टाइप करना पड़ेगा। फिर ईमेल आईडी टाइप करना पड़ेगा। फिर आप यहाँ के परमानेंट निवासी है क्या उसको भी टाइप करना पड़ेगा और कहाँ पे रहते हैं वो टाइप करना पड़ेगा। फिर सेव करने के बाद आप नेक्स्ट में क्लिक कर सकते हैं। शायद मेरा कुछ छूट गया इसलिए आगे नहीं जा रहा है। हाँ, ये छूट गया है, आपको नंबर भी टाइप करना पड़ेगा। फिर जाके आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा तो आपका नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। मैंने फिर से कुछ गलती कर दिया है, ये रहा ऊपर में अपना नंबर नहीं दिया है, तो अपना नंबर दे दीजिएगा। ये सब छोटे छोटे गलती से आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ पाता है। सो ये अपडेट हो गया, तो नेक्स्ट के लिए हम क्लिक कर सकते हैं।
सो नेक्स्ट में आपका क्वालिफिकेशन चाहिए होगा, तो एच एस एल सी, फिर अपना इंग्लिश में दिया या हिंदी में या असमीज में उस वो टाइप करना पड़ेगा। फिर अपना नाम, कैंडिडेट का नाम आप या फिर आपका नाम वो टाइप करना पड़ेगा, या फिर सेवा होगा तो सेवा टाइप करना पड़ेगा। अभी सी बी एस ई का निकला नहीं है तो अभी सब सेवा ही होगा। फिर यहाँ पे कौन सा बोर्ड कहाँ पे है उस स्टेट, फिर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना पड़ेगा। ये मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है फिर भी हम दे दिया है। फिर आपका रजिस्ट्रेशन कौन सा ईयर में हुआ है वो आपको टाइप करना पड़ेगा। ये मैंने कुछ दे दिया है ऐसे ही, आप लेकिन सही से देना। फिर रोल नंबर टाइप करना पड़ेगा आपका एच एस एल सी का, फिर रोल और नंबर टाइप करना पड़ेगा। फिर ये डिवीज़न, आपको कौन सा डिवीज़न मिला, फर्स्ट सेकंड या थर्ड, उसी हिसाब से आपको डिवीज़न मिलना पड़ेगा। और कौन सा ईयर में मिला आप टू थाउजेंड ट्वेंटी ही देना। फिर आपको परसेंटेज कितना मिला वो टाइप करना पड़ेगा। फिर कौन सा कौन सा सब्जेक्ट में कितना मिला वो भी टाइप करना पड़ेगा। तो मैं पहले इंग्लिश देता हूँ, इंग्लिश में ये हंड्रेड में कितना मिला मुझे वो टाइप करना पड़ेगा। तो मुझे हंड्रेड में एट्टी सिक्स मिला। फिर सेकेंड लैंग्वेज में टाइप करना पड़ेगा, आपको हंड्रेड में कितना मिला वो टाइप करना पड़ेगा। सो ऐसे टाइप करना पड़ेगा। तो थर्ड लैंग्वेज आपको कितना मिलेगा, कौन सा सब्जेक्ट में वो आप टाइप कर सकते हैं। फिर साइंस में तो ये हंड्रेड में कितना मिला आपको, सेकंड फिर आपको कितना मिला ये टाइप करना पड़ेगा। फिर मैथ्स में कितना मिला हंड्रेड में वो टाइप करना पड़ेगा। लेकिन सब सब्जेक्ट का आपको टाइप करना पड़ेगा। टोटल सिक्स सब्जेक्ट में आपको कितना कितना मिला टोटल मार्क्स में से वो सब टाइप करना पड़ेगा, तब जाके आपका टोटल मार्क्स और परसेंटेज निकल के आएगा। सो कंप्यूटर में कितना मिला ये सब मैं टाइप कर रहा हूँ। आप सब कुछ भर के सबमिट कीजिएगा, तभी जाके आपका फॉर्म फिलअप होगा। सो सेव एजुकेशनल डिटेल्स करने के बाद आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा। ये मेरा छूट गया, सब्जेक्ट लिखना मैं भूल गया था। तो हाँ, यहाँ पे आप हंड्रेड टोटल मार्क्स और यहाँ पे कितना मिला मुझे ये टाइप कर रहा हूँ। तो सेव एजुकेशन करने के बाद नेक्स्ट कीजिएगा। ये रहा, हो गया।
सो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन में आपको क्या क्या करना पड़ेगा मैं बता देता हूँ। सो पहले सेव कर लेता हूँ, फिर देखिए आपको अपना फ़ोटो डालना पड़ेगा, लेकिन अपना फ़ोटो टू एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, टू एम बी से कम ही आप देना। तो मैं यहाँ पे अपना फ़ोटो दे रहा हूँ, ऐसे रैंडमली एक तो फ़ोटो दे रहा हूँ, अब अपना खुद का देना। यहाँ पे देने के बाद सेव कर देना, सेव एंड अपलोड फ़ोटो में कर देना। फिर अपना नेक्स्ट ऑप्शन क्लिक कीजिएगा। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना एच एस एल सी का मार्कशीट चाहिए होगा। यहाँ पे जो जो लिखा है उसके हिसाब से आप अपलोड कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा कि फ़ोटो का साइज़ टू एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा, सब एक एक करके आप भेज दीजिएगा। तो मैं आप अपना सब कुछ भेज रहा हूँ। आज यदि आपका कास्ट सर्टिफिकेट है उसमें वो भी भेज दीजिएगा आप, या एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी या फिर खेल कूद या कल्चरल में आप यदि अच्छे हैं तो उसमें भी भेज दीजिएगा, उससे आपका अच्छा होता है, एडमिशन मिलने का चांसेस और बढ़ जाता है। फिर आप यदि स्कूल में कुछ गैप दे दिए हैं या फिर एक महीना आपका छूट गया है तो उसका भी सर्टिफिकेट चाहिए होगा, या फिर एक साल छूट गया है तो उसका भी सर्टिफिकेट चाहिए होगा। यदि आपका नहीं है तो कुछ बात नहीं है। फिर आपका परमानेंट एड्रेस या फिर यदि है तो वो भेज सकते हैं। आसाम के आप परमानेंट निवासी हैं तो आप भेज सकते हैं। फिर ये सब होने के बाद अपडेट डॉक्यूमेंट्स में क्लिक कीजिएगा और नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा। तो ये होने के बाद यहाँ पे एक फाइनल लिंक आ जाएगा आपको पास, तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा।
यहाँ पे आप कौन सा कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहते हैं अपना एच एस साइंस में या फिर आर्ट्स में, तो मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी ये सब सब्जेक्ट लिया है। आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं जो जो आप सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं एच एस फर्स्ट ईयर में। यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं कि आपका फॉर्म अच्छे से फिलअप हुआ है कि नहीं। यहाँ पे ये फाइनल कंफर्मेशन लिंक है। फिर ये सब देखने के बाद यहाँ पे क्लिक कीजिएगा I agree पे और सबमिट में क्लिक कीजिएगा फाइनल सबमिशन में, तब जाके आपका ये फॉर्म वहाँ तक जाएगा कॉलेज तक। यहाँ पे फाइनल सबमिशन क्लिक कीजिएगा। ये करने के बाद आपका फॉर्म तैयार हो जाएगा वहाँ पे भेजने पर। फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप डाउनलोड कर लीजिएगा, एप्लीकेशन नंबर पे डाउनलोड कर डाउनलोड कर लीजिएगा। फिर आपका फॉर्म हाथ में आ जाएगा। ये देखिए आपका फॉर्म कुछ इस तरह दिखेगा। आप ये डाउनलोड कर सकते हैं या फिर नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन करना अच्छी बात है आपके लिए प्रूफ के तौर पे। तो thank you, और कुछ अपडेट के लिए बने रहिएगा।